सब्सक्राइब कीजिए VINAY KUMAR GURU चैनल को, साथ में बेल आइकन भी दबाइए लेटेस्ट अपडेट के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी इस नई वीडियो के अंदर। तो अगर आप DYC या NYKS की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर कोई से भी पोस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। मैंने इसके अंदर ऐसे ऐसे क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं जो कि अभी तक किसी यूट्यूबर ने नहीं किए हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जो है सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं DYC के DYC जैसे एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो यार इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, वीडियो ज़्यादा छोटी होगी, ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको क्वेश्चंस कुछ बताए हैं, तो उन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से बस लर्न करना है, ठीक है। अच्छे से उन क्वेश्चंस को आपको समझना है। तो चलिए यार आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, और यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो यार स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 2 को कौन से रॉकेट से ले जाया गया? तो इसके ऑप्शन है चार, तो इसके अंदर से बताना है कौन से रॉकेट से लेके गए थे। P S L V two mark one, P S L V one mark three, G S V L mark three M one, G S L V mark three M one. तो इसका आंसर है फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी एस एल वी की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है option number second, geosynchronous satellite launch vehicle. तो इसकी फुल फॉर्म है जी एस एल वी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the, what is the, what was the weight of Chandrayaan 2? तो चंद्रयान 2 का वेट कितना है? तो 986 किलो, 1250 किलो, 3877 किलो, 1850। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आठ, अ, अड़तीस सौ सतहत्तर, यानी कि 3.8 टन, ठीक है, इसका वजन था। चाँद की सतह पर पहुँचने वाला भारत कौन सा देश होगा? तो भारत होगा चौथा देश होगा। जीएसएलवी रॉकेट को कहाँ से भेजा गया था? तो जीएसएलवी रॉकेट को भेजा गया था option number, uh, second, Sriharikota, Satish Dhawan space centre. Next question है, इसरो द्वारा चंद्रयान 2 को भेजने के बाद कितने और चरणों को अंजाम देना है? यानी कि जब इसरो, इसरो ने जब इसको भेजा, चंद्रयान 2 ने जब उड़ान भरी, तो उसके बाद अभी कितने और मिशन बचे हैं? तो मिशन जो बचे हैं वो हैं, इसका आंसर है फोर्थ, 15 मिशन बचे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान चाँद के किस ध्रुव पर उतरेगा? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से ध्रुव पर उतरेगा, ये तो खैर आपको सबको पता होगा। तो गाइस इसका फटाफट से मुझे कमेंट करके आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 2 का सबसे जटिल चरण कौन सा होगा? चंद्रयान 2 जब जाएगा उसका सबसे कठिन चरण कौन सा है? तो इसका आंसर है रोवर का अलग होना, सॉफ्ट लैंडिंग करना, चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश करना या चंद्रमा से पृथ्वी से उड़ान भरना। तो इसका आंसर है सॉफ्ट लैंडिंग करना, option number second. Next question है, चंद्रयान 2 ने कितने, अ, चंद्रयान 2 ने कितने बजे व कब उड़ान भरी? तो ये उड़ान भरी थी 22 जुलाई दो बज के तिरालीस मिनट पर, ठीक है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the height of G S L V mark three M one rocket? जो अभी रॉकेट जो लॉन्च हुआ है उसकी हाइट कितनी है? तो इसकी हाइट आपको बतानी है 40.49 मीटर, 43.42 मीटर, 43.43 मीटर या फिर, या फिर 49.49 मीटर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 43.43 मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने मिनट बाद चंद्रयान दो पृथ्वी की कक्षा में शामिल हुआ? ठीक है, जैसे ही जब उसको लॉन्च किया तो कितने मिनट बाद लॉन्च हुआ, कितने मिनट बाद पृथ्वी की कक्षा में पहुँचा? तो इसका आंसर है 16 minute 14 second, option number second इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाँद की सतह पर कौन लैंड करेगा? यानी कि सबसे पहले जब लैंड करेगा तो कौन लैंड करेगा? तो इसका आंसर है विक्रम। आपको ध्यान रखना है जो प्रज्ञान है वो रोवर का नाम है, ठीक है, प्रज्ञान रोवर का नाम है, विक्रम जो है लैंडर है, ठीक है, और ऑर्बिटर जो है वो कक्षा में इसके प्रवेश कर, कक्षा के अंदर जो घूमेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब रोवर चाँद की सतह पर चलेगा तो चाँद की सतह पर कौन सा प्रतीक बनेगा? ऐसा क्वेश्चन अब तक किसने, मेरे को लगता नहीं है कि किसने बताया होगा, तो गाइज मैं आपको बता देता हूँ। एक ऑप्शन है सत्यमेव जयते और इसरो का सिंबल, या फिर अशोक चक्र और इसरो का सिंबल, या फिर ओनली इसरो का सिंबल, या फिर अशोक चक्र ओनली। तो इसका आंसर है अशोक चक्र और इसरो का सिंबल। जब ये रोवर चाँद पर चलेगा तो पीछे पीछे ये अपने निशान छोड़ जाएगा साथ में, जो कि अशोक चक्र और इसरो का सिंबल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाँद की 100 गुणा सौ की कक्षा में कौन रहेगा और कब तक रहेगा? ठीक है, तो गाइज इसका जो आंसर है इसका है ऑर्बिटर, जो है इसकी कक्षा के अंदर जो रहेगा, मैंने आपको बताया ऑर्बिटर रहेगा, और ये कब तक रहेगा? ये रहेगा एक साल तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान एक की तुलना में चंद्रयान दो में कितने गुना लागत आई? ठीक है, तो चंद्रयान एक में जो लागत आई थी वो करीब आई थी 400 करोड़, और इस बार आई है नौ सौ छियासी कुछ ऐसी कर, ऐसी करोड़ आई है, तो तीन गुना है उसका। ठीक है, तो ये कितना है? तीन गुना। What is the cost, what is the cost of Chandrayaan two? तो चंद्रयान टू की कॉस्ट क्या थी? तो इसकी थी 978 करोड़। ठीक है, इसकी कॉस्ट कितनी आई चंद्रयान टू की? 978 करोड़। What is the weight of rover Pragyan? जो रोवर है प्रज्ञान उसका वेट कितना है? तो उसका वेट है 27 केजी। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रज्ञान का संस्कृत भाषा में क्या अर्थ होता है? प्रज्ञान का संस्कृत भाषा में अर्थ होता है बुद्धिमत्ता, मोक्ष, सर्वश्रेष्ठ या ज्ञान। तो इसका आंसर है बुद्धिमत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान दो में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली महिला कौन सी थी? एक महिला रही है जो कि प्रोजेक्ट जिन्होंने संभाला है चंद्रयान टू का प्रोजेक्ट, ठीक है, जो कि यहाँ की प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी थी, तो वो कौन थी? तो ऑप्शन है Varsha and Payal, Sarita Roy and Niyati Sehgal, Ritu Karidhal and M Vinita, या फिर K Lakshmi and S Ram Lakshmi. तो इसका आंसर है option number C, Ritu Karidhal, M Vinita. ठीक है, इसका आंसर है थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the chairman of ISRO? ISRO का चेयरमैन कौन है? तो इसका आंसर है के सिवन। आपको पता ही होगा के सिवन जो है। इसरो की फुल फॉर्म क्या है? इसरो की फुल फॉर्म है Indian Space Research Organisation, option option number fourth.
नेक्स्ट है all India rank of ISRO according to 2018 2018 के अनुसार इसरो की वर्ल्ड में रैंकिंग क्या थी? तो इसकी रैंकिंग थी फिफ्थ रैंकिंग थी। और जो इसरो है वर्ल्ड का सबसे सस्ता स्पेस सेंटर है, ठीक है? ऑर्गेनाइजेशन है जो। अब है next question weight of GSLV mark three M one rocket इसका वेट कितना है GSLV mark three rocket का? तो इसका वेट है 640 टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is the headquarter of ISRO ISRO का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यार ये भी आप मेरे को फटाफट से सर्च करके बताओ, मुझे तो पता है, लेकिन आप भी थोड़ा सा सर्च करो कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ है? कुछ लोगों को डाउट होगा कि सतीश धवन स्पेस सेंटर तमिलनाडु में है या फिर तिरुवनंतपुरम में है तो इसका आंसर जो है आंध्र प्रदेश। मुझे भी इसमें डाउट था, लेकिन अब मेरा डाउट क्लियर हो गया है जब मैंने थोड़ा सा नेट पे इसको सर्च किया। नेक्स्ट है, चाँद का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना गुना है? इसकी ग्रेविटी जो है कितनी गुना है एज कंपेयर टू अर्थ तो इसका आंसर है option number third one by six next है स्टडी ऑफ़ मून यानी कि मून की जो स्टडी है इंटरनल और आउटर सरफेस की, ठीक है, उसकी आंतय और बाह्य परत की जो इसकी स्टडी होती है मून की, उसको क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन है सेलेनोलॉजी ये है क्रोमोग्राफी मोनियोलॉजी या मून्स मून सेप्टोलॉजी तो इसका आंसर है सेलेनोलॉजी ठीक है, ऑप्शन नंबर वन। तो गाइज़ ऐसे ही जैसे कि अब हमारा क्वेश्चन जो है सारे खत्म होते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और मैंने इस वीडियो के अंदर आपके सारे चंद्रयान के क्वेश्चन सारे मैंने कंप्लीट करा दिए हैं और अब तक ये किसी ने भी नहीं कराए हैं। तो गाइज़ इसलिए यार वीडियो को लाइक करना है और यार अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करना। ओके गाइज़ तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।